हालो दोस्तों वेलकम बैक टू माई यूटूब चैनल सुरजपटेल एजूकेशन में आप सभी दोस्तों का तहे दिल से स्वालत है दोस्तों मुंबई यूनिवर्सिटी के तरफ से एक इन्पोर्टेंट नोटिस आ चुका है एमकॉंग के इस्ट्रेंड के लिए यस दोस्तो दोस्तों फिला तो मैं आपको एक रिवीव दिखा देता हूँ कि क्या है क्या है क्योंकि बहुंच से स्ट्रेंट गगर जब मैं टाइम टेबल की बात करू को उनको एक टाइम टेबल देखते हैंStart बहुंग भाग जाते हैं, website पर search करते हैं, क्या वाई, क्या time table हम देख ले, और यार इस video को end करें, लेकिन इस video में ये गलती मत करना, video को सही में end में देखना, क्यों बोल रहा हूँ, आपको दिखाता हूँ, आप इस video को पूरा देखिए, आपको समझ में आ जागा कि मैं क्यों बोल र है, 29 मार्स है, अब इसी के नीचे ही मुंबई युनिवोसिटी ने उसके साथ और एक time table दिया हुआ है, जिसका exam चालू होने वाला है, 4 अपरेल से, तो भाई, दोनों में क्या फरक है, दोनों में क्या अंतर है, इस video में हम जानेंगे, तो video को skip मत करना, और अगर आप इस channel पे नए हो, तो भाई, चैनल को सब्सक्राइब करके, इस video को लाइक करना, ना भूलना और अपने जादा स्यादा दोस्तों में जरूर सेर करना, अगर ये video उनके लिए भी useful है, तो चलिए दोस्तों, हम पहले उपर जाते हैं, और उपर वाला देखते कि ये क्या है, तो दो तरी examination का जो time table है, वो नीचे दिया हुआ है, वो बताने के पहले थेरी examination time table का कुछ notice है, कुछ guideline है, जो आपको follow करना है, आपका exam का जो schedule होगा, जो time होगा दोस्तों, वो 9 बज़े से लेके 1 बज़े तक का होगा, और 9 से 1 बज़े मतलद 3-4 घंटे का exam नहीं है, आपको 1 घं by informed that they have to choice 1 hour, मतलब कि आपको कोई भी 9 बज़े से लेके 1 बज़े के बीच में कोई भी 1 घंटे के लिए select करना है, चाहिए आप 9 से 10 में exam दे सकते हो, 10 से 11 में दे सकते हो, 11 से 12, 12 से 1 में, लेकिन अब इसके related एक नीचे एक लाइन दिया हुआ है, कि students are also informed that is supposed he and see has login किया at 12.30, मतलब 12 बच के 30 मिनट पे अगर उन्होंने login किया, तो मतलब student को half an hour का time मिलेगा, exam time का जो hours है, वो one hour का है, लेकिन अगर आप सारे 12 बज़े अगर login करते हो, तो एक बज़े portal बंद हो जाएगा, मतलब आपको half an hour मिलेगा, और उसकी responsibility आपकी होगी, university की नहीं login late कर रहे, university ने time दे दिया है कि 9 बज़े से लेके, एक बज़े के बीच में ही, आपको कोई भी one hour का slot select करने का उसमें exam देना है, ठीक है, उन्होंने साब साब बोला है, इदर नीचे बोल दिया, fully responsible for the same, मतलब आप responsible है, university नहीं, theory exam of this subject is compulsory, theory exam के all subject का exam देना compulsory है, theory exam will be conducted for 60 marks, theory marks का जो exam है, वो आपका conduct होने वाला है, 60 marks, मतलब आपका internal exam भी होने वाला है, 40 marks का, मैं बता रहो, सब बता रहो, दोनों का time table बता रहो, तो वीडियो में जुड़े रहिए, ठीक है, six point में उन्होंने mention किया हुआ है, during the online examination, cell be one hour for 50 MCQs, ठीक है, आपको एक घंटे में 50 MCQs क आपको solve करना है, कोई भी option में नहीं होगा, बता आपको 50 कोशन अटेंड करना है, जो 60 marks का paper होगा, one hour का time होगा, अब दोस्तों देख लेते हैं, आपका time table, तो Tuesday से आपका time table चालू हो रहा है, तारिक होगी 29 March, timing होगा, वही 9 से 1 के बीच में आपका paper code दिया हुआ है, पहला फिर 31, देखो, timing से है, मैं इसके लिए मैं timing नहीं बोल रहा हूँ, 31 March को आपका exam है, cost and management accounting, फिर उसके बाद दोस्तों आपका 1 April के दिन है, आपका paper है, business ethics का, ठीक है दोस्तों, तो ये था theoretical जो exam होने वाला है, ये उनका paper pattern था, ये उनका time table था, अब आपी, मतलब थेरीकर मत paper होने वाला था, उसमें को दो पार्ट में divide किया है, पहला 60 Mark का ठेरीकर, अब दूसरा जो 40 Marks का है, दोस्तों, वो है internal, तो internal exam आपका कब से चालू होने वाला है, मतलब अगर आप अगर आप अपको ठेरीकर भी exam देना है, और internal भी exam देना है, ठीक है, अब ठेरीकर में कोई ठेरी जाके लिखना नहीं है, MCQC exam होने वाला है, लेकिन वो 60 Marks का होने वाला है, 50 कोशन आएंगे, 1 hour का time होगा, अब internal exam में दोस्तों, आपका time schedule सेम दिया है, 9 बजे से लेकिए, एक बजे के बीच में कोई भी लेना है, लेकिन इसका time table change है, लेकिन यहां आपका जो paper होने वाला है, वो शिरिफ आपको choice करना है, half nR, मतलब 9 से सारे 9 बजे exam दे सकते हो, सारे 9 से 10 बजे तक का दे सकते हो, 10 से 10 30 का दे सकते हो, 10 30 से लेकि 11 का दे सकते हो, मतलब आपको जो slot select करने का है, वो कितने का करने का है, half nR, ठीके, then उसके बाद दोस्तों, दिया हुआ है कि अगर आपने login 12.45 पे किया half nr का exam है एक बज़े slot बंद हो जाएगा इधा देखें 1.21 का slot है प में तक का slot है आपने 12.45 को चालो किया एक बज़े slot बंद हो जाएगा exam का जो portal है बंद हो जाएगा आपको 15 मिनट यूज करने मिला इंटरनल एक्जाम के लिए तो उसके responsible आप हो university नहीं है उन्होंने यही mention किया है इंटरनल एक्जाम for this subject is compulsory आपका इंटरनल एक्जाम के सभी subject का देना compulsory है जिसा थेरी का 60 marks का देना थे इसका भी इंटरनल एक्जाम आपको all subject देना है और इंटरनल एक्जाम will be conducted for 40 marks देखे 60 marks का थेरी था इंटरनल 40 marks दोनों मिला के 100 marks हो गया लेकिन थेरी में उदर 60 marks का paper था 50 MC की उस था और इंटरनल में इंटरनल में आपको 40 marks का paper है लेकिन 30 मिनट मिलेगा और इसमें दोस्तों शिरीप आपको 20 questions solve करना है मतब 40 marks का paper है 30 मिनट मिलेगा solve करने के लिए और only 20 questions ही solve करना है अब बात करते हैं इंटरनल में हमारा syllabus का होगा हमको पढ़ना कितना है तो इंटरनल में syllabus जो होगा आपके examination के लिए module number one and two इसके लावा कुछ और आपको पढ़ने की जुरत ने सिव आपको यही दो module पढ़के जाना है सब भी subject में सबी subject के लिए same module दिया हुआ अब time table की बात करो तो दोस्तों मंडे को है मंडे से आपका exam चालू हुए चार अप्रेल से एक अप्रेल को ठेरी खतम होगा तिन दो दिन का break है फिर चार तारीक को आपका paper internal का strategic management का timing same slot वो ही है नौ से एक बज़े के बीच में कोई भी half an hour फिर past तारीक को आपको internal exam है अपना economics का business decision 6 तारीक 6 अप्रेल को आपका exam है cause and management का 7 अप्रेल को आपका exam है business ethics का और दोस्तों ये जो notice है ये दोस्तों 7 मार्च का मतब 2 दिन पहले का ही notice है तो I hope दोस्तों की video आपको पसंद आई होगी और इस बार सभी student को याद रगना है कि 100 marks का paper है भले online ही paper होने वाला है आप लोगों का लेकिन मार्च के लिए ठीक है 60 marks देगा internal 40 marks के लिए होने वाला है 30 मिनने वाले है और उसमें आपको सिर्फ 20 mcq solve करना है तो I hope दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा होगा पसंद आया होगा अगर पसंद आया लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने जाधा साधा दोस्तों में share कीजिए मैं फिर सुर मिलूँगा नेक्स वीडियो में जब तक के लिए बाई बाई दोस्तों जे हीन जे भारत दोस्तों